नमस्कार साथियों साथियों स्वागत है आप सभी का पुनः यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि साथियों आप देख रहे हैं, आज हम यहाँ पर जो केंद्रीय शिक्षक जो पात्रता परीक्षा है सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, इसके ऑफिशियल पेज पर आज उपस्थित हैं। और आपको बता दें कि CTET July का नोटिफिकेशन आ गया है। नोटिफिकेशन दिखा दिखाने से पहले सबसे पहले हम आपको कुछ बताना चाहते हैं। तो आप लोग बड़ा ध्यान देना कि जो भी डाटा आप फिल करना तो वह बहुत ही सिक्योर होना चाहिए और उसको बार बार अपने चेक कर लेना है, क्योंकि यदि आप लोग दो फार्म भर देते हैं फिर आपके एडमिट कार्ड में दिक्कत आती है तो आप बहुत ही मैसेज भी करते हैं। और इस बार भी ऐसा हुआ है, चाहे आप वह भी डाटा आप देख सकते हैं, उसकी भी वीडियो पड़ी हुई है कि लोग कैसे परेशान हुए थे एडमिट कार्ड को लेकर, और उसके बाद अभी रिजल्ट को लेकर परेशान हुए कि उनका डिजी लॉकर पे नहीं आ रहा है, ओरिजिनल सर्टिफिकेट मार्कशीट वहीं आएगी। इसीलिए जो भी अपने डाटा को फिल करना वह बिल्कुल ही करेक्ट फिल करना और उसको चेक कर लेना, तभी उसको फाइनल सबमिट करना। और दूसरा यही है कि पब्लिक नोटिस आपका दिया गया है, तो सीटेट आप कोशिश यही करना कि आपको दूसरा रजिस्ट्रेशन ना करना पड़े और बिल्कुल सही सही डाटा ही आपको फिल करना, अपने सामने ही फिल कराना है। जो भी आप पासवर्ड बनाए उस पासवर्ड का यूज करके आगे बहुत सी चीज़ें आप वहाँ पर देख सकेंगे, क्योंकि आपका जो मेन क्या रहेगा, आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड ही होता है, जिसके बाद उसका प्रयोग आप जब एग्ज़ाम दे आएँगे तो क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने में आएगा और बहुत सी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी पासवर्ड से रिलेटेड। इसीलिए वह बहुत ही सुरक्षित आपको रख लेना है। ये चीज़ें बहुत ही आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं। दूसरा आपको बता दें कि आपका जो आज से फार्म भरना चूँकि प्रारंभ हो गया है, तो बहुत ही केयरफुली आप लोग फार्म को भरेंगे और फार्म को भरते समय किसी भी प्रकार की गलती ना ही करें तभी अच्छा है, और वरना आप लोग परेशान थोड़ा सा हो जाते हैं। आज इसका नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है जुलाई के लिए और इसकी परीक्षा आपकी जुलाई अगस्त में हो जाएगी। दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ यही है कि जो भी डाटा आपका रहेगा वह उस डाटा को एक बार बिल्कुल सही ढंग से आप लोग चेक अवश्य करें, तभी अगला डाटा आप लोग फिल करें। बार बार वेरिफिकेशन इसीलिए होता है। जो आप मोबाइल नंबर डालें वह बहुत ही आप डालें कि आप अपना नंबर ही डालें, किसी ऐसा नहीं किसी अन्य का डाल दें, ईमेल आईडी और नंबर ऐसा बिल्कुल ना करें, क्योंकि बहुत चीज़ें सामने आती हैं। पिछली बार भी ऐसा हुआ था, कुछ लोगों ने जहाँ से फार्म भरवाया उन्होंने अपना डाल दिया था, तो बाद में उनको दिक्कत आ रही थी। तो ऐसा बहुत लोगों के साथ हुआ है। और आपको और बाकी यही है कि जो भी डाटा फिल करें। और तीसरी चीज़, आधार कार्ड और जो अपना नंबर है, आधार कार्ड में वही नंबर आप लगवाएं जो आप यूज करते हैं, क्योंकि आधार कार्ड के ही बेस पर आपका जो ओरिजिनल मार्कशीट और सर्टिफिकेट आपका आएगा। अब आपको हम इस नोटिफिकेशन से अवगत करा देते हैं जो पब्लिक नोटिस दिया गया है CTET July का। इस नोटिस को दिखा देते हैं, आपका जो नोटिस है सबसे पहले उस नोटिस को दिखाते हैं।
साथियों, यह केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीटेट का ऑफिशियल नोटिस है जो कि आज जारी हुआ, पच्चीस चार को जारी हुआ और आज अपलोड हुआ है। तो central board of secondary education जो कि आपका जो सत्रहवां एडिशन है वो आपका कंडक्ट होगा जुलाई अगस्त में होगा और इसके एग्ज़ाम आपके जुलाई अगस्त में होंगे और जो डेट है वह थोड़ी बहुत चेंज होती रहती है और आपके जो फार्म है वह सत्ताईस चार से छब्बीस पाँच तक, ठीक है। वहीं फीस भी आपकी छब्बीस पाँच तक ग्यारह उनसठ तक ही आपका होगा। जो application form के लिए जो एक पेपर के लिए भरना चाहते हैं एक हज़ार रुपये है और जनरल ओबीसी के लिए और एस सी एस टी और उसके लिए पाँच सौ रुपये है। दोनों पेपर बारह सौ और छः सौ रुपये है। दूसरा यही है कि the candidate must noted that the examination city, examination city you must filled about first come first served basis because if you if you filled examination form application form firstly so you will be able to get first your selected district for examination centre. तो एग्जाम सेंटर के लिए जैसे कि आप पहले यदि फार्म को भर देते हैं तो उसी आधार पर आपका शीघ्र ही आप उसी आधार पर पहले ही आपका क्या रहेगा, चॉइस रहेगी। पहले आओ पहले पाओ के आधार पर यही है कि सीधे सीधे यदि आप जब भी आप फार्म को फिल करते हैं, यदि आप पहले फॉर्म फिल कर देते हैं तो आप पहले ही आप क्या कर सकते हैं, उसके योग्य हो जाएंगे उस सेंटर को पाने के लिए। यही इसमें कहा गया है कि जो भी आपका परीक्षा केंद्र बनेगा उसमें आवेदन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा। तो आवेदन पूर्ण पत्र करके ही परीक्षा शुल्क का भुगतान करें और जब भी फाइनल एड फाइनल अपना प्रिंट आउट निकलने के बाद ही समझें कि काफ़ी लोग पिछली बार जिन्होंने फॉर्म भरा था और फाइनल प्रिंट आउट नहीं कर पाए थे तो उन लोगों का फॉर्म रिजेक्ट हो गया था। जब एडमिट कार्ड नहीं आया तो काफ़ी परेशान भी हुए थे। दूसरा यही है कि अपना जो भी शहर आपके नज़दीक है उस शहर को ही आप पहले सेलेक्ट कर लें, तो जितना जल्दी आप फॉर्म को भरेंगे उतना आपके लिए अच्छा है। ऐसा भी नहीं है कि आप अभी तुरंत आप भरने लगे हो, धीरे धीरे अपने फॉर्म को भरें और धीरे धीरे अपने फॉर्म को कंप्लीट कर लें, ठीक है। और यही कहा गया है कि आवेदन पत्र भरते समय जो भी डाटा या परीक्षा शुल्क का भुगतान करते समय पोर्टल पर ही अपडेट आपका होगा, ठीक है। कुल क्षमता के अनुसार ही जारी किया जाएगा और जितना भी आपका डाटा रहेगा वह अपने वेबसाइट पर देख सकते हैं। और जो भी आप डाटा को फिल करें बिल्कुल करेक्ट ही फिल करें। उम्मीदवार इतना ध्यान रखें, जो भी आपका पाठ्यक्रम है, जो भी आपका पात्रता है, आप सभी को पता है, परीक्षा शुल्क भी आपको परीक्षा शहर है, महत्वपूर्ण जो तिथियां हैं उनका विवरण भी वेबसाइट पर आपके उपलब्ध हो जाएगा। और हम भी आपको इस चैनल पे लगातार आपको इसके बारे में जानकारी देते रहेंगे। बस आपका जो फॉर्म भरना सत्ताईस चार से प्रारंभ हो रहा है, छब्बीस पाँच तक हो रहा है। सबसे पहले application form जहां पर आपको बेसिक जानकारी मिलेंगे और पिछली साल भी मैंने आपको फॉर्म भर के दिखाया था और फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो आप सीधे सीधे यहाँ पर मुझे मैसेज कर सकते हैं seven six five one nine eight nine eight eight one पर, ठीक है। साथ ही टेलीग्राम पर at the rate KPS E D U Adda है टेलीग्राम ग्रुप है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। कोई भी प्रॉब्लम आए आप सीधे सीधे हमको मैसेज कर सकते हैं और कोशिश रहेगी कि आपके जो प्रॉब्लम है उन प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए, ठीक है। तो इतना ध्यान रखना कि अपने हिसाब से फार्म को भरें और डाटा को बिल्कुल करेक्ट रखें, कोई भी गलती नहीं हो और बाकी चीज़ें बाद में देखा जाएगा। तो अभी इतनी चीज़ ही आपको बतानी है और तैयारी अपनी करते रहें, क्योंकि सीटेट जो है वह आपके माइंड ऑफ पैशंस को चेक करता है, ना कि आप कितना आप जानते हैं इसके बारे में कोई मानदंड इसका नहीं है। आप कितना रटना जानते हैं ये भी आपके लिए मायने नहीं रखता है, लेकिन आपके अंदर कितना माइंड ऑफ पैशंस है, कितना आपके अंदर धैर्य है, कितना आपके अंदर, कितना आपके अंदर क्रोध ना होने की क्षमता है, क्योंकि आप सीटेट बहुत कुछ आपको चेक करता है। आजकल आपकी एबिलिटी ही चेक करता है, मैन आपका यही है। चाहे पिछले जो एग्जाम हुए थे कैसे पढ़ना है, पिछले एग्जाम जो आपने प्रीवियस दो एग्जाम हुए थे 2020 से जब एन ई पी 2020 लागू हुआ उसके बाद के एग्जाम देखें ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। तो थैंक यू एवरीवन. तो यही जानकारी आपको देनी थी और जो भी डाटा होगा, जो भी जानकारी होगी हम समय समय पर उपलब्ध कराते रहेंगे और क्लास भी शुरू करेंगे। तो थैंक यू एवरीवन. तो सभी साथियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। साथ ही हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं, ग्रुप का लिंक भी आपको दे दिया जाएगा। तो thank you everyone for watching. और कोई भी दिक्कत है नंबर भी मैंने दे दिया है। तो यदि आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thanks for watching.